नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Examophobia में। मैं धर्मेंद्र। जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारे चैनल के माध्यम से हम लोग नए नए इशू को लेकर, टॉपिक्स को लेकर आते हैं और इसके साथ ही यूपीएससी से रिलेटेड सब्जेक्ट्स पर भी डिस्कस करते हैं। तो इसी सीरीज़ में अभी हाल ही में हमारी सरकार ने एक बरसों से चला आ रहा पुराना कानून बदला है और इस कानून को अगर हम देखेंगे तो एक व्यापक तौर पर परिवर्तन किया गया है। जो हमारे IPC, CrPC और भारत इंडियन Evidence Act जो थे वो तब्दील किए गए हैं। तीन व्यापक रूप से इसमें परिवर्तन किया गया है। तो जब हम ये देखते हैं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जो हमारे जो कानून व्यवस्था में क्या क्या परिवर्तन किए गए हैं, हालांकि सरकार तो ये कह रही है कि ये जो नए <clears throat> कानूनी बिल लाए हैं वो एक तरह से भारत के लिए, भारत के लोगों के द्वारा लाया गया या भारत का कानून है, यानी जैसे we the people, by the people, for the people है, वैसा ही यहाँ पर अगर हम देखें we the Indian, by the Indian, for the Indian, यानी इस कानून को भारत सरकार ने भारत के लिए, भारत के लोगों के द्वारा और भारत के नागरिकों को बनाया गया एक कानून है। इससे पहले जो कानून हमारे देश में चल रहे थे, चाहे वो IPC हों, चाहे CrPC हों, चाहे IEA हों, यानी <clears throat> भारतीय इंडियन Evidence Act हों, तो इन सारे एक्टों में व्यापक तौर पे परिवर्तन किए गए हैं। एक उसका पूरी आज हम इस वीडियो में उसकी समीक्षा करेंगे, उसके लाभ बताएंगे, उसमें क्या क्या कमियां हैं, सरकार अगर इन्हें सुधार लेती है या सरकार ने जिन कमियों को दूर करने का प्रयास किया है तो कमियां तो दूर हुई हैं, क्या वो वास्तविक रूप से आज के इस बदलते परिवेश के लिए क्या महत्वपूर्ण हैं, क्या ये कारगर साबित होंगी, इन सभी विषयों पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो मित्रों देखते हैं इस पर हम लोग। तो इन कानूनों को मित्रों हम लोग देखते हैं। हालांकि राष्ट्रपति महोदय ने इन कानूनों को क्या दे दी है, इन कानूनों को अपना अनुमोदन भी दे दिया गया है और ये कानून भारत में लागू भी हो गए हैं। तो ज़रा हम लोग यहाँ पर आज ये चर्चा करेंगे जो किन किन कानूनों में क्या क्या परिवर्तन हुए हैं। तो सबसे पहले देखते हैं IPC, यानी जो पूर्व नए कानून क्या हैं। अगर हम ये देखें तो आपराधिक कानून सुधार है। क्या है? आपराधिक आपराधिक कानून सुधार, यानी अपराध के कानूनी सुधार के रूप में काम किया गया है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ये देखेंगे कि भारत में पहले क्या क्या थे, यानी ये अमेंडमेंट जो हमारे Criminal Laws में किए गए हैं तो ये पहले क्या क्या थे हमारे पास, ज़रा उस पर अगर हम चर्चा करें तो ज़रा उसे हम देख लें। तो सबसे पहले बात आती है कि क्या क्या कानून थे। तो वर्तमान स्थिति की बात करेंगे और पूर्ववर्ती स्थिति की बात करेंगे। अगर हम यहाँ पर ये देखें कि किस कानून में किस तौर पर परिवर्तन किया गया है और किसके लिए कौन सा कानून बना है, तो इसके बारे में चर्चा की जाएगी। तो इस वीडियो के माध्यम से आप तुलनात्मक अध्ययन भी देखेंगे और इसके क्या क्या आलोचनाएं की जा सकती हैं, क्या क्या कमियां हैं, इस पर भी हम लोग इस पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि क्या कानून था पहले। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो था हमारे पास IPC। क्या है मित्रों? IPC, जो कि बना था हमारे पास 1860 में। कब बना था? 1860 में, जिसका नाम है इंडियन पेनल कोड, यानी भारतीय दंड न्याय संहिता। क्या है? भारतीय न्याय संहिता। ठीक है, IPC जो था, जिसे आप लोग कहते हैं इंडियन पीनल कोड, ठीक है, इंडियन पीनल कोड, इसकी जगह इसके अमेंडमेंट में या इसमें सुधार करके क्या कानून बनाया है भारत सरकार ने? तो इसमें सुधार करके भारत सरकार ने बनाया है भारतीय न्याय संहिता। क्या बनाया है मित्रों? भारतीय न्याय संहिता। अब इसमें किया क्या गया है इसके बारे में हम लोग देखते हैं। ठीक है, इसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले बात की जाती है IPC, जो कि आप लोग जानते हैं कि भारत में अंग्रेजी शासन था। ये जो कानून है ये भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान बनाए गए कानून हैं। तो इस कानून की अगर हम बात करें, 1860 में जो ये लागू हुआ था, ये बनाया गया था एक हमारे पहला विधि आयोग यानी लॉ कमीशन बनाया गया था लॉर्ड मेकाले की अध्यक्षता में। तो उन लॉर्ड मेकाले महोदय ने यानी 1833 में ये अमेंडमेंट आया था कि चलिए भारतीयों के लिए एक कानून बनाया जाए, उसके अनुसार ही सारा निर्णय लिया जाए। इससे पहले तो क्या होता था कि मौलवी काजी कानून बताते थे और हमारा जो मनुस्मृति वगैरह है यानी हमारे पुरोहित वगैरह कानून बनाते थे, उसी आधार पर राजा सजाएं देते थे। अंग्रेजों ने प्रारंभ में यही अपनाया, लेकिन बाद में उसमें उन्होंने देखा कि कई कमियां हैं, उसको सुधारा किया जाए, क्योंकि वो तो rule of law का नारा देखते हुए आए थे। तो उस रूल ऑफ लॉ के अंतर्गत वो लेके आए IPC। तो जो IPC भारत में पहला लॉर्ड मेकाले की अध्यक्षता में बना था, किसके में? लॉर्ड मेकाले की अध्यक्षता में। तो ये जो लॉर्ड मेकाले महोदय थे, इन्होंने अपनी रिपोर्ट 1833 में ये बना और 1850 18 कब बन के तैयार हो गया? 1860 में क्या हुआ? 1860 में ये तैयार हो गया, लेकिन 1857 में जो क्रांति हो गई तो ये कानून लागू नहीं हो सका। फिर ये लागू हुआ था कब? ये लागू हुआ था 1 जनवरी, यानी इसे अगर हम लागू करने की बात करें तो भारत में ये लागू कब हुआ था? ये लागू हुआ था 1 जैन 1861 में। कब हुआ था? 1 जैन 1862 में, 1862 में लागू हुआ था। ठीक है, तो अगर हम इसमें बात करते हैं IPC में, इस IPC में कमियां क्या थीं? अगर हम पहले तो कमियों के बारे में बात करें तभी तो हमें ज़रूरत पड़ेगी। जैसे अगर हम आप बात करते हैं हमारी वर्तमान समय की जो ज़रूरतें हैं उसको अगर पूरा कर रहा होगा कोई अगर पुरानी व्यवस्था, तो हम नवीन व्यवस्था को क्यों लाएंगे? लेकिन ये जो नवीन पुरानी व्यवस्था थी उसमें कुछ कमियां रही होंगी, तो उस कमियों को दूर करने के लिए भारत सरकार ने इनको क्या किया, लागू किया। तो जरा पहले हम इसकी कमी देख लेते हैं, क्या कमी है। अगर हम यहाँ पे कमी के बारे में बात करें, IPC में कमियां क्या थी, इसमें क्यों लागू किया, why should we use this। तो अगर हम वाई पर जाएं, क्यों इसको लागू किया गया, तो सबसे बड़ी बात अगर हम यहाँ पे मित्रों बात करेंगे तो ये जो है सबसे बड़ी बात ये है कि ये अंग्रेजी शासन द्वारा लाया गया है, अंग्रेजी शासन द्वारा लाया गया है। और कब लाया गया था? 1860, और वर्तमान समय में चल रहा है 2023, यानी काफ़ी लंबा समय हो चला है। क्या हो चला है? काफ़ी लंबा समय हो चला है। और इतने लंबे समय के तौर पर अगर हम बात करें तो ये व्यवस्था हमारे लिए एक तरह से कारगर नहीं बची है। यानी कुल मिला के ये हम देख सकते हैं कि इसमें अगर हम कमियों की बात करें IPC में कमियां क्या हैं IPC में, तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो सबसे बड़ी कमी है कि ये पुराना हो गया है। क्या हो गया है? पुराना। अब किसी चीज़ को इसलिए छोड़ देना कि वह पुरानी हो गई है तो ये तो न्यायोचित नहीं है। तो फिर और भी कमी है। दूसरी अगर हम बात करते हैं तो दूसरी अगर कमियों के बारे में बात करें कि इसमें टेक्नोलॉजी का प्रयोग कम किया गया है, इसमें प्रौद्योगिकी का प्रयोग क्या है, कम है IPC में। तो यहाँ पे प्रौद्योगिकी का प्रयोग कम है, तो वर्तमान समय में प्रौद्योगिकी प्रधान देश हो चुका है हिंदुस्तान, तो वर्तमान में प्रौद्योगिकी का प्रयोग बहुत बढ़ गया है, इसलिए इसकी आवश्यकता परम आवश्यक हो गई है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि इसमें जो पुलिस जांच है, इसकी प्रोसेसिंग है, इसकी जो प्रोसेसिंग है वो धीमी है। पुलिस स्थिति क्या है? पुलिस स्थिति हमारी धीमी तरीके से काम करती है। तो इसके लिए हमने क्या किया, इसके लिए हमने ठीक है, पुलिस प्रक्रिया जो है धीमी है, तो उसे क्या करना है, उसे हमें तेज करना है, फास्ट करना है, इसलिए हम ये लेके आए हैं। दूसरी अगर हम बात करते हैं कि ये जो IPC में है इसमें पारदर्शिता कम है। क्या है मित्रों, इसमें जो है पारदर्शिता क्या है, कम है। तो इस पारदर्शिता को लाने के लिए, पारदर्शिता क्या है, कम है, यानी ट्रांसपेरेंटी क्या है, कम है। तो हमें ट्रांसपेरेंटी बढ़ाने के लिए यानी पारदर्शिता बढ़ाने के लिए क्या चाहिए, इस नई व्यवस्था को लाना परम आवश्यक हो गया है, यानी ट्रांसपेरेंट व्यवस्था करनी होगी। ठीक है, और दूसरी बात, जैसे भारतीय न्याय व्यवस्था में एक बात कही जाती है कि वो न्याय न्याय नहीं है अगर उसमें क्या हो जाए, देरी हो जाए। तो सबसे बड़ी बात है इसमें न्याय में क्या होती थी, देरी होती थी। तो देरी के लिए अब जो यहाँ पर प्रक्रिया की जाएगी उसमें न्याय में क्या हो जाएगी, तेजी आने के लिए बात की गई है, तेजी लाने के लिए बात की गई है। ठीक है, तो ये तो कुछ व्यवहारिक कमियां थी। और इसके अलावा यदि हम बात करें, इसके अलावा यदि हम लोग बात करते हैं, इसके अलावा हम लोग बात करें कि इसमें चेंज क्या किया गया है IPC और IPC की जगह जो हम लाए हैं भारतीय न्याय संहिता 2023, इसमें किया क्या गया है। तो यहाँ पर बात करें कि यहाँ पे कितने सेक्शन थे, 356 सेक्शन थे। कितने थे मित्रों, 356 सेक्शन। तो इन सेक्शनों की जगह भारतीय कितने होंगे, तो अगर हम यहाँ पे बात करें IPC में जो बात है तो आईसी में 500 कितने हैं, 11 सेक्शन है। कितने हैं, 511 सेक्शन। तो इसकी जगह यहाँ पे भारतीय न्याय संहिता में कितने सेक्शन हैं, तो भारतीय न्याय संहिता में सेक्शन किए गए हैं 356। कितने किए गए हैं मित्रों, 356 सेक्शन किए गए हैं। सबसे देखिए जो इतना अंबार लगा हुआ था सेक्शनों को, तो उन सेक्शनों को क्लोजों में बांटा गया और उनको हटाया गया यहाँ से। तो सबसे बड़ी बात है सेक्शंस कम किए गए हैं। और अगर आगे देखें जाके यहाँ पर इसके जो सेक्शंस हैं, इनके जो सेक्शन है क्या 176 सेक्शन में क्या किया गया है, 176 सेक्शंस में चेंज किया गया है। 176 सेक्शन क्या किए गए हैं, चेंज किए गए हैं।
यानी उसमें बदलाव किया गया है। जबकि अगर हम बात करें 8 सेक्शन नए जोड़े गए हैं, 8 सेक्शनों को क्या किया गया है, नया जोड़ा गया है। और उसके अलावा जो 22 सेक्शन हैं, इन 22 सेक्शनों को बिल्कुल हटा दिया गया है, यानी यहाँ से हटा दिए गए हैं। ये तो बदलाव हैं, क्या है, ये तो बदलाव है। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करते हैं कि क्या मेन मेन फीचर्स जो चेंज किए गए हैं उसमें अगर हम जाएं तो मित्रों जरा देखते हैं मेन मेन फीचर्स क्या क्या चेंज किए गए हैं इसमें। तो अगर हम देखें यहाँ पे ये चेंज करने का मेन पर्पस क्या है, उद्देश्य क्या है, तो यहाँ पर उद्देश्यों की अगर हम बात करें तो सामाजिक जो व्यवस्था है उसको बनाए रखने के लिए, तेजी करने के लिए ये सारी व्यवस्था की गई है। अगर यहाँ पे हम और अगर बात करें तो यहाँ पर जैसे आपका IPC की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो जो 1860 वाला जो हमारा ये IPC है वो लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए अनुकूल नहीं है, क्योंकि ये एक तरह से आप ये देखते हैं कि ये जो व्यवस्था की गई थी ये एक साम्राज्यवादी साम्राज्य के लिए, यानी एक साम्राज्यवादी सरकार के द्वारा अपने कॉलोनी को कंट्रोल करने के लिए की गई थी। और चूंकि अब हम लोकतांत्रिक देश हैं, हम डेमोक्रेसी कंट्री हैं और हमारा लोकतंत्र आज से 75 साल पुराना हो चुका है, तो यह सशक्त लोकतंत्र की अगर हम बात करते हैं तो इसमें बदलाव परम आवश्यक हैं, क्योंकि हम किसी एक ऐसी व्यवस्था को साथ लेके नहीं चल सकते हैं जो कि एक ऐसी आइडियोलॉजी को फॉलो करती हो जो किसी पर डोमिनेंट होकर शासन कर सके। तो यहाँ पर डोमिनेंट होने की बात नहीं है, यहाँ पर इक्वलिटी की बात की गई है और लोगों को और भारतीय नागरिकों को समान इक्वलिटी पावर की बात की गई है। तो यहाँ पे बात समझे आप। तो यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि इसे आकार को छोटा करने का मतलब ये है कि जब हम भारतीयों के लिए बात कर रहे हैं, भारतीयों के लिए शासन की बात कर रहे हैं, भारतीयों के द्वारा बात कर रहे हैं, तो जब ये सारी चीज़ें चल रही हैं तो हम क्यों 1860 वाला अंग्रेजी शासन को लागू करें जो कि एक शोषण का टूल्स था अंग्रेजों के लिए भारतीयों पर। ठीक है, तो इस तरह का इसमें क्या किया, चेंजमेंट किया गया है। क्या किया गया है, चेंजमेंट किया गया है। ठीक है, अब अगर आगे हम बात करते हैं, अगर हम यहाँ पे IPC की बात हो गई, अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं CrPC, किसकी मित्रों, दूसरे जिसका चेंज किया है वो कौन सा है, CrPC में चेंज किया गया है। CrPC बोले तो CrPC है, अगर आपका हम बात करते हैं तो ये है कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। क्या है, code of criminal procedure, code of criminal procedure.
प्रोसीजर। तो इसकी जगह इसका स्थान किसने लिया है, इसको रिप्लेस कौन कर रहा है? इसको रिप्लेस करने के लिए बनाया गया है भारतीय नागरिक सुरक्षा। क्या बनाया गया है? भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, यानी इसे हम लिख सकते हैं BNSS, Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita 2023। तो अगर इसमें हम बात करें तो इसमें क्या क्या चेंजमेंट किया गया है, ठीक है, इसमें क्या चेंज किया गया है, इसमें जो कि आपके सेक्शंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सेक्शन की संख्या है वो हो गई है अब 533 सेक्शन। और अगर इसकी बात करें तो इसमें कितने सेक्शन थे, तो मित्रों इसमें सेक्शन थे 478 सेक्शन आपके CrPC में थे। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं इसमें जो नया संहिता बना है इसमें 9 सेक्शनों को ऐड किया गया है, जबकि यहाँ पर जो सेक्शन थे उसके 9 सेक्शनों को कितने 9 सेक्शनों को ही क्या कर दिया गया है, हटा दिया गया है, पूर्णतः उन्हें रिवेल्ड कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, समाप्त कर दिया गया है। अब ऐसे ही अगर हम बात करते हैं जो अगला कानून चेंज हुआ है, जो अगला कानून है हमारा वो है हमारा इंडियन Evidence Act. तो इंडियन एविडेंस आया है किसके, इंडियन Evidence Act को प्रतिस्थापित करेगा इंडियन Evidence Act 1872। इसको बदला है, चेंज, ये अब चेंज हो गया है और अब जो एविडेंस आया है भारतीय साक्ष्य अधिनियम। क्या बोला जा रहा है? भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो इस भारतीय साक्ष्य अधिनियम में इसमें कितने सेक्शन थे, इसके सेक्शन की अगर हम बात करें तो इसके सेक्शनों की संख्या थी 167 और इंडियन Evidence Act 1872 167 थे और जो वर्तमान वाला आया है उसमें सेक्शन कितने हो गए हैं, 170 सेक्शन हो गए हैं। ठीक है, और यहाँ पर यदि हम बात करते हैं एक सेक्शन को जोड़ा गया है, क्या जोड़ा गया है, 8 सेक्शन को पूरा का पूरा जोड़ा गया है, और जबकि इसके 23 सेक्शनों को, इसके कितने 23 सेक्शंस को चेंज किया गया है। इसमें क्या हुआ है, चेंजमेंट किया गया है 23 सेक्शंस को। ठीक है, और इसके अलावा जो इसके 5 सेक्शन थे, कितने, 5 सेक्शन को क्या कर दिया गया है, पूर्णतः समाप्त कर दिया गया है, नील बटे सन्नाटा कर दिया गया है। तो ये मित्रों क्या है, ये हमारे IPC CrPC में जो चेंज हुआ है उसमें करते हैं। अब इसके बाद हम इनको पर्टिकुलर देख लेते हैं कि किसमें क्या चेंज हुआ है, उसको भी देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये सबसे बड़ी बात है कि इसमें क्या चेंज हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने पहले एक्ट की तरफ जो चेंज हुआ है, जो है हमारा भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता। भारतीय न्याय संहिता में क्या हुआ है जरा देखते हैं। भारतीय न्याय संहिता, इसमें नया क्या है, नया क्या है, तो जरा इसे देखते हैं। भारतीय न्याय संहिता BNS में नया क्या है, 223, BNS 223 में नया क्या है, इसमें ज़रा देखते हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो सबसे बड़ी बात है कि इसमें 22 धाराएं कम कर दी गई हैं, ठीक है, निरस्त कर दिया गया है, 8 धाराएं जोड़ दी गई हैं। इसका उद्देश्य आपराधिक कानून को कम करना है, बंद करना, समाप्त करने की बात की गई है, ठीक है। तो सबसे पहली बात आती है कि इसमें जो आयु यानी बच्चे की आयु जो है, बच्चे की आयु 18 वर्ष से कम, 18 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति बोला गया है। क्या बोला गया है? ये एक आलोचना की भी बात हुई है यहाँ पे। यहाँ पे परिवेश और उसके वातावरण की बात नहीं की गई है। यहाँ पे यदि कोई अपराध करता है और उसकी आयु 18 वर्ष से कम है तो वो अपराधी बाल अपराध के तौर पे नहीं आइडेंटिफाई किया गया है, वो अपराधी बाल अपराधी के तौर पे एक व्यक्ति के तौर पे आइडेंटिफाई किया गया है। ये एक इसकी बताई जा रही है जो कि एक आलोचना का भी शिकार हो सकती है। ये वाली बात आलोचना का भी शिकार क्या हो सकती है मित्रों, हो सकती है, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो है राजद्रोह को क्या कर दिया गया है, राजद्रोह को समाप्त कर दिया गया है, राजद्रोह को समाप्त कर दिया गया है। और इसके स्थान पर क्या ले आए हैं, इसके स्थान पर इसके स्थान पर हम ले आए हैं कि समाप्त करके संप्रभुता खतरे में डालना, संप्रभुता खतरे में डालने वाले अवशिष्ट तत्व, इसको इंडिकेट किया जा रहा है, डालने वाले अवशिष्ट तत्व को इंडिकेट किया जा रहा है। ठीक है, इसके अलावा यदि हम बात करें कि इसने एक चीज़ बहुत रूढ़िवादिता की ओर इसे धकेला गया है। रूढ़िवादिता का मतलब यदि हम बात करें कि इसमें बलात्कार, यौन उत्पीड़न पर IPC की धारा क्या रखी है, IPC के प्रावधानों को बरकरार रखा है, के प्रावधानों को बरकरार रखा है, वो एज it रखे गए हैं कि उसके प्रावधान एज it रहेंगे बलात्कार और उत्पीड़न से संबंधित, उसमें किसी प्रकार का कोई चेंजमेंट नहीं किया गया है। ठीक है, ये तो इसमें कुछ नमूने बात करते हैं नए नए की, जो इसमें नया एक तरह से अपनाया गया है। ठीक है, तो ये तो किया गया है किसमें, भारतीय न्याय संहिता में, जो किसकी जगह आया है, जो IPC की जगह आया है। ठीक है, अब हम अगली बात करते हैं, अगली हम बात करेंगे किसके बारे में, भारतीय नागरिक सुरक्षा। इसमें काफी अमेंडमेंट किए गए हैं। क्या है, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023, और अगर हमें इंग्लिश में लिखना हो तो भारत नागरिक सुरक्षा 2023, ये होगा इसका इंग्लिश वर्जन BNSS 2। ठीक है मित्रों, अगर हम यहाँ पे बात करें इसमें क्या किया गया है, ठीक है, तो यहाँ पे यदि हम बात करें इसमें नया क्या है, इसमें नया क्या है, तो आपने देखा होगा कि कई कैदियों को जो आजीवन कारावास या कठोर कारावास काट रहे हैं, तो उनके लिए सरकार क्या करती है, या भारतीय न्याय पद्धति में एक बात की जाती है कि उसमें एक तरह से आप बॉन्डिंग के द्वारा रिहाई कर सकते हैं, यानी आप कुछ मुचलका बस जमा करके कुछ दिनों के लिए बेल आउट पैकेज पर क्या हो जाते हैं, बेल आउट हो जाते हैं, आप बेल पर रिहा हो जाते हैं। तो इस वाले में जो कठोरतम अपराधी हैं, यानी मृत्यु दंड वाले, ठीक है, आजीवन कारावास, यहाँ मृत्युदंड नहीं, सॉरी, आजीवन कारावास वाले जो अपराधी हैं, आजीवन कारावास, इनके लिए रिहाई बिल्कुल क्या कर दी गई है, रिहाई समाप्त कर दी गई। अब किसी भी बॉन्ड के द्वारा, आप बॉन्ड के द्वारा, बॉन्ड के आधार पर रिहाई क्या कर दी, समाप्त कर दी गई है। पहले क्या था कि आप कुछ दिनों के लिए आपको बेल आउट पैकेज मिल जाता था, आप रिहा हो जाते थे, लेकिन जिनकी कार्रवाई या जिन्हें दंडात्मक कार्रवाई की गई है, जिनका कठोर कारावास की सज़ा है, जिन्हें आजीवन कारावास की सज़ा है, उन्हें किसी प्रकार की रिहाई का प्रावधान नहीं है, आपको रिहाई नहीं दी जाएगी। ठीक है मित्रों, दूसरी अगर हम बात करें, दूसरा नया क्या है इसमें बात, तो दूसरी अगर हम बात करें तो दूसरी बात यह है कि अब चिकित्सा संबंधी जांचों का दायरा क्या कर दिया है, संबंधी जांचों का दायरा बढ़ा दिया गया है। जांचों का दायरा क्या है, दायरा बढ़ा दिया गया है। कैसा बढ़ा दिया गया है इसको अगर हम समझें, बढ़ा दिया गया है, कैसा बढ़ा दिया गया है इसको अगर हम समझें, दायरा बढ़ा दिया। अब कैसा बढ़ा, कैसा बढ़ा है जरा इसे समझते हैं। तो इसमें क्या है, फॉरेंसिक जो जांच आदेश होती हैं जांचों के, उसके अंतर्गत आप फॉरेंसिक जांचें करा सकते हैं। और फॉरेंसिक जांचों के अंतर्गत जैसे बलात्कार वाला कोई केस है, किसी का फिंगर ट्रेसिंग वाला कोई केस है, डीएनए वाला कोई केस है, तो उसका दायरा बढ़ जाता है, साक्ष्य को मान्य कर दिया गया है और कई अन्य प्रावधान किए गए हैं। क्योंकि CrPC में इसको लेकर थोड़ा संकुचित भाव था, थोड़ा दायरा कम था, तो इस दायरे को यहाँ पर ब्रॉड कर दिया गया है, बढ़ा दिए गए हैं। ठीक है मित्रों, अगर हम बात करते हैं, हाँ, यहीं पर अगर हम बात करते हैं, जैसे अगर कोई बलात्कार पीड़ित है तो 7 दिनों के भीतर चिकित्सीय रिपोर्ट, 30 दिनों के भीतर से बढ़ाकर इसे 45 दिन तक बढ़ा दिया गया है और 90 दिनों भीतर अपडेट वाली सुनवाई को अब 60 दिनों के भीतर आरोप तय कर दिया गया है। ठीक है, काफ़ी ये फास्ट बातें की गई हैं। ठीक है, संपत्ति कुर्की के बारे में बात करें तो नागरिक सुरक्षा अपराध में आए संपत्ति को जब्त किया जा सकता है, यानी अपराधियों की संपत्ति को जब्त करने का भी यहाँ पर प्रावधान, संपत्ति को जब्त करने का भी यहाँ पर क्या किया गया है, प्रावधान रखा गया है। आप संपत्ति को जब्त भी कर सकते हैं। पहले संपत्ति को जब्त करने का थोड़ा कानून ढीला था, अब इसमें थोड़ी कठोरता दिखाई गई है। और इसमें आप ये देखेंगे कि इसके संभावित दुरुपयोग के प्रति सरकार ने अभी ध्यान नहीं दिया है, तो आगे जाकर ये आलोचना का भी शिकार हो सकता है। तो यहाँ पे संपत्ति के दुरुपयोग की भी बात की जाती है, कुर्की की भी बात की जाती है। ठीक है, इसके अलावा जो हत्या हत्या, हमला, चोट की बात की जाती थी, जो मॉब लिंचिंग की बात की जाती थी, इस पर काफ़ी प्रावधान किए गए हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करते हैं यहीं पर कि जो हत्या वगैरह हैं उनको सामुदायिक संगठित अपराध, आतंकवाद समूह, जैसे हम बात करें संगठित अपराध, आतंकवाद, गंभीर चोट, इसको लेकर भी इस कानून में कड़े प्रावधान किए गए हैं। ठीक है, और इसके अलावा आतंकवाद की परिभाषा भी डिफाइन की गई है। पुराने वाले में आतंकवाद की परिभाषा कोई थी नहीं, यहाँ पर आतंकवाद की परिभाषित किया गया है और उसके ऑप्शन में, उसके परमानेंट में उसकी सज़ा की भी यहाँ पे बात की गई है। ठीक है, इसके अगर हम आगे बात करते हैं कि यहाँ पर अगर कोई मृत्यु हो जाती है, जैसे मान लो लापरवाही से मृत्यु, लापरवाही से मृत्यु, तो लापरवाही से अगर किसी की मृत्यु हो जाती है तो पहले में यानी CrPC में उसके लिए कुछ सीमित दायरा था, लेकिन अब दायरा सीमित नहीं रख कर दिया गया, अब दायरा बढ़ा दिया गया है। यानी लापरवाही की मृत्यु में जो बातें की गई हैं उसमें एक तरह से धारा 304A के तहत सज़ा 2 साल से बढ़ाकर अब इसे 5 साल कर दिया गया है। हालांकि अगर कोई डॉक्टर से लापरवाही होती है तो डॉक्टर के संबंध में 2 साल की कैद, निचली अदालत की 2 साल की कैद का उसे सामना करना पड़ सकता है। तो लापरवाही से हुई मौत का भी यहाँ पे प्रावधान किया गया है। ठीक है, और यहाँ पर यदि हम बात करें मॉब लिंचिंग या सामूहिक हिंसा का, तो सामूहिक हिंसा के बारे में पहले वाले में सामूहिक हिंसा में पहले क्या था, कम था, उसमें डिटेल से जानकारी नहीं थी, लेकिन अब क्या किया गया है, सामूहिक हिंसा को बाकायदा डिफाइन किया गया है और 5 से अधिक लोगों, यदि 5 से अधिक लोग हैं और वो सामूहिक हिंसा कर रहे हैं तो उन व्यक्तियों को किसी को गंभीर चोटें या हत्याएं हुई हैं तो उन्हें आजीवन कारावास की सज़ा का प्रावधान दिया गया है। तो एक तरह से यहाँ पर कानूनों को काफ़ी जटिल और काफ़ी एक तरह से पेचीदा, एक तरह से आप ये कह सकते हैं कठोरतम बनाने की कोशिश की गई है एक तरह से। ठीक है, और यहाँ पे अगर हम बात करते हैं हथकड़ी से संबंधित, तो जो पुराने अपराध CrPC थी उसमें हथकड़ी लगाने पर थोड़ी रोक वगैरह थी, थोड़ा आपका अनुमान जो ढीला प्रावधान थे, लेकिन इसके अंतर्गत आपको हथकड़ी की पूरी स्वतंत्रता और हथकड़ी का प्रयोग करने की पूरी आज़ादी दे रखी गई है। लेकिन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने हथकड़ी के लिए जो नियम बनाए हैं उसके प्रति किसी प्रकार की कोई टिप्पणी नहीं की गई है। ठीक है, तो यहाँ पे हथकड़ी के संबंधी में बात उठा सकते हैं हम लोग एक तरह से। ठीक है, अगर हम यहीं पर बात करें साक्ष्य के संबंधी, जो हमारा तीसरा है, तीसरा जो हमारा है क्या है तीसरा, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023, भारतीय भारतीय साक्ष्य अधिनियम, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 2023। इसमें क्या किया गया है? इसमें अगर हम बात करें, इसमें जो साक्ष्य की बात की गई है, जो पुराने साक्ष्यों के तौर पर ये बात करें, अगर इसमें हम नया क्या है उसको समझें, इसमें नया क्या है, तो अगर हम इस नए क्या पे जाएं तो कई तरह की नई क्या इसमें बात की गई है। जैसे पुराने में प्राथमिक साक्ष्य मूल दस्तावेज शामिल था, प्राथमिक मूल दस्तावेज शामिल था, लेकिन अब इसमें मूल दस्तावेज के अतिरिक्त मौखिक दस्तावेज, मौखिक तौर पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज, electronic video, pen drive में जो आपके एविडेंस हैं, आपके जो मोबाइल में एविडेंस हैं, पेन ड्राइव में एविडेंस है, मोबाइल में एविडेंस है, रिकॉर्डिंग है, इन सबको साक्ष्य के तौर पर कोर्ट में मान्य माना जाएगा। ये एक तरह से पहला जो टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हुए जो अपराध के तौर पर जो वीडियोग्राफी वगैरह की जाती है उसको अपराध के साक्ष्य के तौर पर भी आप कार्रवाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये मूल दस्तावेज, इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस जैसे पेन ड्राइव, जैसे आपका वीडियो, जैसे आपका <clears throat> recording, ये सारी की सारे अब एविडेंस के तौर पे मानी जाएंगी। ठीक है, ठीक। तो आगे अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, यानी अगर हम यहाँ पर बात करते हैं नए कानूनों को माना क्यों गया है, लागू क्यों किए गए हैं, तो सबसे बड़ी बात है नए कानूनों में अपराध की स्पष्ट परिभाषा दी गई है। क्या है? अपराध की स्पष्ट परिभाषा, स्पष्ट परिभाषा है यहाँ पे, किसी प्रकार का ये नहीं कि कौन सा अपराध क्या है। ठीक है, दूसरी बात ये करें, आधुनिक तकनीक के तौर पर मजबूत किया गया है। तकनीक के तौर पर क्या किया गया है? इसे मजबूत किया गया है। ठीक है, लिंग तटस्थ परिस्थिति भी बात की गई है, लिंग तटस्थ प्रावधान भी बात किए गए हैं, यानी महिलाओं और बच्चों के लिए क्या है, बच्चों और महिलाओं के लिए थोड़ी सहूलियत की भी बातें की गई हैं। बात समझ में आई। इसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करें कि संतुलित विवेकाधीन शक्ति भी है इसमें, संतुलित विवेकाधीन शक्ति के तौर पर भी आप इस तरह से इसे देख सकते हैं। ठीक, दूसरे अगर हम यहाँ पे बात करते हैं चरणबद्ध कार्यान्वयन है, चरणबद्ध यानी चरणबद्ध कार्यान्वयन की भी बात की गई, इम्प्लीमेंटेशन की भी बात की गई है यहाँ पे। ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें न्यायशास्त्र को सुधारने की बात की गई है, न्यायशास्त्र को क्या है, सुधार की बात की गई है, सुधारात्मक बात किया गया है यहाँ पे। सार्वजनिक व्यवस्था के रखरखाव की बात की गई है और आतंकवाद, सामूहिक मॉब लिंचिंग, इन जैसे जो मॉडर्न अपराध के नए नए टूल्स जो आ रहे हैं उनको यहाँ पर परिभाषित किया गया है। तो इस तरह क्या है, इस तरह हम देखते हैं कि जो नया कानून है वो नया कानून काफ़ी हद तक लोगों को एक अपने लिए बात बताता है। और ये जो कानून भारत सरकार ने बनाए हैं ये एक तरह से क्या है, भारतीयों के लिए हैं, नई ज़रूरतों को लेकर हैं। इसमें कुछ अगर हम बात करते हैं कुछ कमियां भी हैं। क्या हैं, कुछ कमियां भी हैं। तो कमियां के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे लिए बाल अपराध के बारे में बात नहीं की, 18+ के बारे में बात नहीं की कर पा रहे हैं ये, ठीक है। सजा का जो प्रावधान मॉब लिंचिंग या जो आपका क्या कहते हैं बॉन्डिंग वाली जो बात की जा रही थी जिससे अपराध किसी को रिहाई मिल जाती थी कुछ दिनों के लिए, तो उस रिहाई के लिए स्पष्ट परिभाषा नहीं दी गई है, ठीक है। तो लेकिन कुल मिला के ये कहते हैं कि कोई भी नया कानून बनता है कुछ में कुछ सुधार की आवश्यकता होती है तो वो सुधार किए गए हैं और उन सुधारों के कुछ लाभ भी आपको मिलेंगे। और जैसे जैसे ये इम्प्लीमेंटेशन होगा उसके परिणाम में जो समीक्षा सुप्रीम कोर्ट करेगा तो उन समीक्षा से कुछ सुधार भी किए जाएंगे। तो काफ़ी हद तक कुल मिलाकर सरकार का ये अच्छा पहल है और इसकी कमियों को दूर करते हुए और ये भारतीयों के लिए बनाया गया एक अच्छा कानून है। तो मित्रों आप इसे समझिए और इसका वीडियो हमारे को देखिए, लोगों के द्वारा जो प्रयास किया गया उसे समझ देखिए और इसके अलावा साथ साथ ही इसे आप क्या अपने दोस्तों को भी प्रोवाइड कराइए और साथ ही इसका जो PDF है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में दिया गया है, तो हमारे टेलीग्राम चैनल से आप प्राप्त कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद।